जी, इस lecture में हम देखेंगे कि कौन-कौन सी Addins हैं जो एज ए data analyst आपके लिए डाउनलोड करके इस्तेमाल करना बहुत ज़रूरी है और वो फ्री में कितनी अवेलेबल हैं और पैसों में कितनी अवेलेबल हैं। सो ज़ाहिर बात है माइक्रोसॉफ्ट excel जो है फ्री सॉफ्टवेयर नहीं है। इसी तरीके से माइक्रोसॉफ्ट excel की जो Addins हैं वो भी फ्री में आपको नहीं मिलती, अक्सर औकात फ्री में भी मिलती है, अक्सर औकात फ्री में नहीं मिलती। So you need to find a way out कि किस तरीके से आपने यूज़ करना है। तो ये टॉप Addins जो है आपके सामने मैं दिखाता हूँ आपको। सबसे पहले आपने होम बटन पर जाना है, जैसे मैंने आपको पहले बताया था सबसे पहली एडिन है जी आपके पास, यहाँ पे आपने ऑप्शंस में जाने के बाद गो पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपने एनालिसिस टूल पैक को ओपन कर लेना है। तो पहली एडिन ये थी। सेकंड एडिन कौन सी है जो मैंने आपको पिछले lecture में बताई है, which is real statistics resource pack. अगर आप गूगल पे जाएंगे यहाँ पे सारा तरीकाकार दिया हुआ है, आप इसे इंस्टॉल कर सकते हैं यहाँ से। फिर आपके पास थर्ड एडिन कौन सी है, आप अगेन फाइल पे जाएंगे, फाइल पे जाने के बाद ऑप्शन पे जाएंगे, ऑप्शन पे जाने के बाद यहाँ से Addins पे क्लिक करके गो पे क्लिक करेंगे, अगेन वही चीज़, लेकिन यहाँ पे आप सॉल्वर एडिन के ऊपर यहाँ पे क्लिक कर देंगे। ये एक एडिन भी आपके लिए बहुत ज़रूरी है। फिर इसके अलावा जो अगली एडिन है, अगेन आप ऑप्शन पे जाएंगे, ऑप्शन पे जाने के बाद Addins पे क्लिक करेंगे, फिर यहाँ से कॉम Addins पे क्लिक करेंगे, not Excel add-in बल्कि कॉम एडिन। कॉम एडिन के ऊपर क्लिक करने के बाद सी ओ एम एडिन के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे गो पे क्लिक करेंगे और आपने यहाँ से Microsoft Power Pivot for Excel, इसको भी आपने एडिन को ऐड कर लेना है और Microsoft Power Map for Excel भी कर लेना है and data streamer for Excel. ये तीन Addins जो हैं तीनों को एक्टिवेट कर लें, इसके यूज़ मैं आपको आने वाले जो लेक्चर्स हैं उनके अंदर बताऊंगा। मैंने तीनों को एक्टिवेट कर लिया। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे डेटा स्ट्रीमर भी है हमारे पास, यहाँ पे पावर पिवट भी है, which will be used as DAX analysis. जब हम data analysis expression को यूज़ करके कोई भी एनालिसिस करेंगे then we will use Power Pivot के डिफरेंट फंक्शंस। अगली एडिन जो है हमारे पास, आप होम के बटन पे जाएं, एडिन पे क्लिक करें, एडिन पे क्लिक करने के बाद आपने यहाँ पे लिखना है बिंग मैप्स। तो जैसे आप बिंग मैप्स लिखेंगे तो आपके पास ये एडिन आ जाएगी। ये मैंने पहले ही ऐड की हुई है, आपके पास अगर नहीं ऐड तो इसे यहाँ पे ऐड ऐड के बटन पे क्लिक करके इसे ऐड कर लें। जैसे मेरे पास बिंग मैप्स ऐड है, आप इस पे जैसे क्लिक करेंगे you can actually plot anything. तो जैसे ये मेरे पास मैंने एक सैम्पल डेटा लेके उसे प्लॉट किया और ये मेरे पास इस तरीके से जो बिंग एडिन है इसके थ्रू यहाँ पे मेरे पास मैपिंग स्टार्ट हो गई है। यानी कि मैं कोई भी डेटा लेके उसको मैप कर सकता हूँ इस एक एडिन के थ्रू। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो मेरे पास लोकेशन भी आएंगी। अगर मैं सेटिंग में जाता हूँ तो यहाँ से मैं पाई चार्ट, सर्कल्स और ये कलर्स भी चेंज कर सकता हूँ। बर्ड आई व्यू लेना है तो मैं इस तरीके से इसको कर दूंगा, तो मैप की जो शेप है वो चेंज होती जाएगी। अगर मैं इसको थोड़ा सा बड़ा करूँ, you will see कि आप excel के अंदर बड़े कमाल किस्म के मैप्स बना सकते हैं। फिल्टर में मैं अगर मैं जाता हूँ तो ये मेरे पास सारे का सारा डेटा मौजूद है जो हमने ऑलरेडी यहाँ पे सैम्पल डेटा के तौर पे लिया हुआ है। शीट वन के अंदर ये डेटा मौजूद है और कहाँ पे है, you can also take your own data और उस पर भी ये एनालिसिस कर सकते हैं, बट ये मैंने सिंपल सैम्पल डेटा लिया है, इस वजह से ये मेरे पास बिंग एड इन जो है वो इस तरीके से काम कर रही है। सो ये बिंग एड इन जो है ये बहुत ही कमाल की चीज़ है। अगर आप इसको अच्छे तरीके से यूज़ करना चाहें then it will give you a lot of information with few clicks, और उन फ्यू क्लिक्स की बेस पे आप प्रॉपर मैप बना सकते हैं। और ये मैप्स जो हैं ये आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल साबित होते हैं अगर आपको पता है कि आप क्या काम करने वाले हैं आने वाले दिनों के अंदर। सो मैं इसको यहाँ पे क्लिक करके कलर्स भी चेंज कर सकता हूँ, for example something like this, and I can also do the road, I can also use the circles और पाई चार्ट, शो लीजेंड करने हैं वो भी, नहीं करने वो भी, एंड मैनी अदर थिंग्स। तो बिंग एड इन अगली हमारी चॉइस होनी चाहिए, ठीक है जी। फिर आगे चलते हैं एंड अगली जो एड इन है हमारे पास वो है बबल्स। अगर आप यहाँ पे लिखेंगे बबल्स तो बबल्स की एड इन जो है आप यहाँ पे ऐड कर लेंगे। मेरे पास ऑलरेडी ऐड है क्योंकि मैंने इस लेक्चर को तैयार करने से पहले बबल्स की एड इन जो है अपने पास की हुई थी। सो यहाँ पे एड इन्स बबल्स, बबल्स की एड इन क्या करती है, ये बेसिकली आपका जितना भी डेटा होता है उसको बबल्स की फॉर्म में समथिंग लाइक दिस आपको शो करवाती है, ठीक है। और ये बबल्स जो हैं ये आपकी डायग्रामेटिकली आप चीज़ों को और भी आसानी के साथ यहाँ पे पेस्ट कर सकते हैं। और ये ज़ाहिर बात है आने वाले दिनों के अंदर मैं आपको इस एड इन को यूज़ करना भी सिखाऊंगा कि आप बबल एड इन को कैसे यूज़ कर सकते हैं, इसमें डेटा कौन सा होता है, किस तरीके से आपने यूज़ करना है, डेटा को रीलोड करना है, और इसमें कैसे आपने इमेज को सेव करना है और डेटा किस तरीके से आपने लेके आना है, ठीक है। सो इस एड इन को भी आप अपने पास जो है वो सेव कर लेंगे, राइट जी। यहाँ से इसको मैं डिलीट करता हूँ अभी बबल्स को भी, और जो मैंने बिंग एड इन जो मैप किया हुआ था इसको भी मैं यहाँ से डिलीट करता हूँ। अब हम चलते हैं अगले डेटा की तरफ। अगली एड इन जो हमारे पास है, अगर मैं यहाँ पे आपको दिखाऊं, दैट इज जियोग्राफिक. ये मेरे पास कल भी एरर दे रही थी, इसको हम बाद में कर लेते हैं। इसके अलावा पीपल ग्राफ, पीपल ग्राफ के नाम से एक एड इन है, पीपल ग्राफ के नाम से आप इस एड इन को यहाँ पे ऐड कर लेंगे, ठीक है। पीपल ग्राफ के ऊपर क्लिक करने के बाद कोई भी डेटा जो है वो आपका कुछ इस तरीके से पीपल ग्राफ के थ्रू आएगा। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे कोई भी एक डेटा देता हूँ तो वो पीपल ग्राफ के थ्रू आएगा। जैसे ये मेरे पास दो किस्म के डेटा मौजूद हैं, यानी कि एवरेज क्लिक्स पर डे पचासी पचासी हज़ार है and total download from our store is one hundred and ten thousand. तो अगर आप सिंपली ये दो वैल्यूज़ लिखें वन हंड्रेड टेन थाउजेंड या यहाँ पे आप लिखें एटी फाइव थाउजेंड, तो ये इनफ नहीं है। इसी वजह से ये पीपल ग्राफ आपको बाकायदा एक तरीके से बताता है कि, कि कितना फ़र्क है दोनों में, ठीक है। तो ये बेसिकली कैलकुलेटेड बेस पे आपको नंबर्स को आपको पीपल ग्राफ के अंदर चेंज करके देता है। आप इसमें डिफरेंट किस्म की सेटिंग भी कर सकते हैं अगर आप सेटिंग, सेटिंग में जाएं, and there are many things which you can do. अगर आप इस पर गौर करें, मैं इसको थोड़ा सा एक्सपैंड करता हूँ, आप अगर यहाँ पे गौर करें इसी ग्राफ के अंदर आप इस तरीके से भी इस ग्राफ को शो कर सकते हैं, इस तरीके से भी कर सकते हैं, इस तरीके से भी कर सकते हैं, थीम भी चेंज कर सकते हैं अगर आपने इस तरह की थीम रखनी है, एंड शेप भी चेंज कर सकते हैं। आपको पीपल कैसे चाहिए, ऐसे स्टाइल वाले चाहिए, स्टाइल के बगैर चाहिए, डॉलर चाहिए, कोई भी आइकन आपको चाहिए, डायमंड चाहिए, आपको लैपटॉप की प्राइसेस देखनी है या आप बता सकें कि कितना टाइम है, वॉच बेस पे फिश आपने ऐड करनी है या डिफरेंट किस्म के आपने क्लॉथ्स ऐड करने हैं या शर्ट ऐड करनी है। सो यू कैन से कि हमारी सेल कितनी हो गई है और बाकी डेटा किस तरीके से शो हो रहा है। So there are three types of, um, icons and there are many types of icons, themes and types. Here you can use that. आप अपना डेटा भी सिलेक्ट कर सकते हैं and then you can also do a lot of things and show as saved image. Save image को भी देख सकते हैं, ठीक है। एंड देन हमारे पास जो अगली है वो बहुत ही कमाल किस्म की है, spreadsheet twelve, uh, spreadsheet one two three template vault. अगर आप स्प्रेडशीट 1 2 3 यहाँ पे लिखें स्प्रेडशीट 1 2 3, तो ये आपके पास इस तरीके से टेम्पलेट वॉल्ट आ जाएगी। ये टेम्पलेट वॉल्ट क्या है? ये जितने भी टेम्पलेट्स आप excel के अंदर यूज़ करना चाहें वो एडवांस लेवल के यहाँ पे मौजूद हैं। से फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे लिखता हूँ रेज्यूमे, होपफुली ये कुछ ना कुछ शो करेगा, नहीं शो किया। मैं यहाँ पे लिखता हूँ बजट, बजट पे जाने के बाद यहाँ पे बिल्कुल फैमिली बजट प्लान करना है, पर्सनल बजट करना है, whatever you want to do, आपके पास excel की शीट का टेम्पलेट पड़ा है जो आप प्रोफेशनली यूज़ कर सकते हैं अपने किसी भी क्लाइंट के लिए और उनको शो करवा सकते हैं। यूजुअली फाइल के अंदर अगर आप जाएँ तो यहाँ पे भी टेम्पलेट्स मौजूद होते हैं। अगर आप गौर करें मोर टेम्पलेट पे जाके ये बेबहा टेम्पलेट्स मौजूद हैं यहाँ पे, लेकिन प्रोफेशनल टेम्पलेट्स अगर आपके पास ऑफिस 365 परचेज नहीं है, you can do that by adding this spreadsheet 123 template vault. और इसको यूज़ करने के साथ साथ आप डिफरेंट किस्म के जो है वो इन्वेंट्री से सेविंग, रिटायरमेंट और डिफरेंट किस्म के जो है वो, अ, जो आपके पास, अ, अ, टेम्पलेट्स हैं उन्हें आप डाउनलोड कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैंने सर्टिफिकेट्स अवार्ड करने हैं और ये मेरे कोर्स का कोई एक सर्टिफिकेट है या गिफ्ट कार्ड है, तो मैं वो भी यहाँ से अपने, अपने पास बना सकता हूँ। मैं इसको क्लिक करता हूँ, मैं इसको डाउनलोड पे क्लिक करता हूँ and then you will see कि यहाँ से हम इसको डाउनलोड कर सकते हैं and then we can use this template यहाँ से, ठीक है। सो ये वर्ड डॉक भी है आपके पास और डिफरेंट किस्म के अदर टेम्पलेट्स भी मौजूद हैं। और ये जो एडिन है ये बेसिकली ना सिर्फ और सिर्फ स्प्रेडशीट के लिए नहीं है, इसमें डिफरेंट किस्म के अदर भी आपके पास, अ, जो है वो टेम्पलेट्स आ जाते हैं। जैसे मैं फैमिली बजट प्लानर को डाउनलोड करता हूँ यहाँ से, लेट्स सी ये कैसे हमारे पास चलती है। ऑफिस 365 है, ओपन ऑफिस फाइल OTS यहाँ से भी कर सकते हैं, गूगल स्प्रेडशीट से भी कर सकते हैं। मैं यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक करता हूँ and hopefully within few seconds आपकी डाउनलोड जो है वो, अ, रेडी हो जाएगा। और, अ, यहाँ से भी आप क्लिक करके इसे डाउनलोड कर सकते हैं। And here you go, budget planner OTS भी है, OTS फाइल भी होती है, ये ओपन ऑफिस की फाइल होती है। अगर आप 2006 वाली, अ, 7 वाले ऑफिस की फाइल डाउनलोड करना चाहिए, you can do that as well. तो यहाँ पे ये आपके पास इस तरीके से फैमिली बजट प्लान की पूरी की पूरी excel शीट ओपन हो जाएगी, which will show like this, ठीक है। सो इसमें आप इनेबल एडिटिंग करके आप इसी को यूज़ कर सकते हैं, यहाँ पे अपना लोगो लगा सकते हैं and then you can actually make this kind of dashboard as well.
तो ये बहुत ही आसान तरीके से आपको टेम्पलेट मिलते हैं। बहुत ज़्यादा लोग जो हैं वो इन्हीं टेम्पलेट्स को यूज़ करके अपनी प्रोफेशनल पोर्टफोलियो के अंदर ऐड करते हैं और ये टेम्पलेट्स इस वजह से बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होने वाले हैं, ठीक है। And then we have another one, this is called Vertex 42 templates. अगर आप ये वाले टेम्पलेट्स देखें, Vertex V E R T E X 42, तो ये यहाँ पे वर्टेक्स 42, ये टेम्पलेट जो है ये भी आपके लिए बहुत ज़रूरी है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये टेम्पलेट आपको डिफरेंट किस्म की लिस्ट प्रोवाइड करता है। तो ये दो टेम्पलेट्स की एडिन्स होगी। अगली एडिन के पास चलते हैं। अगली एडिन में जाने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब नहीं किया हुआ हमारे चैनल को और इस वीडियो को और इस लाइव स्ट्रीम को आपने शेयर नहीं किया, प्लीज़ do it now, क्योंकि ये सारे के सारा जो lecture है ये बड़ी मेहनत के साथ प्रिपेयर होता है। ऐसे मुंह उठा के बंदा को lecture नहीं प्रिपेयर करके आ जाता। So it would be nice अगर आप इस चीज़ को दोस्तों के साथ भी शेयर करें और इसको साथ साथ अप्रिशिएट भी करते रहें। मैं दोबारा से स्क्रीन के ऊपर जाता हूँ। एड इन पे जाने के बाद यहाँ पे एक बहुत ही कमाल की एड इन और है जिसका नाम है मिनी कैलेंडर डेट पिकर, ठीक है। मैं यहाँ पे मिनी कैलेंडर को ऐड करता हूँ। ये इस तरीके से आप कोई भी एड इन ऐड करते हैं, जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करके इसे ऐड कर रहा हूँ, ठीक है। मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, ये मेरे पास एड इन यहाँ पे ऐड हो गई है। अब ये मिनी डेट और मिनी डेट कैलेंडर जो है ये मेरे पास आ गया। फॉर एग्जाम्पल मैं इसे यहाँ पे ऊपर ले आता हूँ, ठीक है, और मैं यहाँ पे पाँच पे क्लिक करता हूँ। अब आप देखेंगे कि instead of writing the date by yourself, आप क्या कर सकते हैं, डेटाबेस के अंदर या अपने डैशबोर्ड के अंदर मिनी कैलेंडर को ऐड करें। जिस डेट पे आप क्लिक करेंगे, फॉर एग्जांपल मैं 31 मई 2024 पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे वही डेट आ जाएगी। अगर आगे जाता हूँ, यहाँ पे मैं 30 मई ऐड करता हूँ तो 30 मई आ जाएगी। So this is how you can add automatically your date and calendar, ठीक है। और इस तरीके यही नहीं, सिर्फ और सिर्फ कैलेंडर ही नहीं, आप इससे और भी काफ़ी काम ले सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे आप इसकी सेटिंग में जाके यहाँ पे आप देख सकते हैं डिफरेंट किस्म के आपके पास इसकी जो छोटी या बड़ी स्क्रीन आपने करनी है, कलर चेंज करने हैं, वो भी मौजूद है। और आप डिफरेंट किस्म के यहाँ पे क्लिक करने के बाद डिफरेंट फॉर्मेट्स भी लेके आ सकते हैं। यूएस कैलेंडर सिस्टम लेके आना है, वेडनेसडे कब आता है, कभी कभार सैटरडे फर्स्ट डे पे आ जाता है, कभी संडे, कभी Monday. So you can also change that. यहाँ पे क्लिक करने के बाद वीक्स भी आपके पास शो शो हो जाते हैं, क्योंकि टोटल वीक्स जो होते हैं वो एक साल के अंदर अगर आप गौर करें यहाँ पे दिसंबर के एंड पे तो तिरपन या बावन वीक्स होते हैं। So this is how you can actually have a look. और फिर एट द एंड आपके पास अगर आपने डेटा रेंज सेलेक्ट करनी है, you can also print that, select a range containing dates, और उसकी बेस पे आपका ये मिनी कैलेंडर जो है वो शो कर देगा। मिनी कैलेंडर इस तरीके से आप ले आएंगे, ठीक है। और जो पिछली एडिन मैंने आपको बताई थी उससे रिलेटेड काफ़ी लोगों के क्वेश्चन आ सकते हैं। वर्टेक्स, ये टेम्पलेट्स हैं, ठीक है। वर्टेक्स 42 ये भी टेम्पलेट गैलरी है। इसके अंदर आप कोई भी टेम्पलेट सर्च करेंगे, for example financing and accounting का, तो यहाँ पे 12 मंथ बिजनेस बजट, जो लोग स्टार्टअप्स बना रहे हैं या जो लोग अपनी कंपनी का बजट प्लान करते हैं तो वो यहाँ पे उनको लिख देते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं डाउनलोड पे क्लिक करता हूँ and this is how you can download from here Excel की excel शीट, और इसको डाउनलोड करने के बाद आप इसे ओपन करेंगे तो ये बिजनेस बजट का टेम्पलेट मेरे पास इस तरीके से ओपन हो जाएगा।
Usually this is how it works और आप इसके अंदर फार्मूले फंक्शंस वगैरह लगे होते हैं and you can use this, um, kind of, uh, Excel के अंदर इस एड इन को। And there is another add in जिसका नाम है ऑटो पायलट, ठीक है, ये फ्री है, use chat GPT with in Microsoft Office. और दूसरी है जीपीटी फॉर excel वर्ड, ठीक है। ये दोनों Addins बहुत कमाल की हैं, लेकिन डिपेंड करता है आप कौन सी यूज़ करते हैं। फॉर एग्जांपल ऑटो पायलट को मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, ऐड करने के बाद ये मेरे पास इस तरीके से ऑटो पायलट आ जाएगी। इसका ये ट्यूटोरियल भी दिया हुआ है किस तरीके से आपने ऑटो पायलट का यूज़ करना है और यूज़ कैसे करना है, ऑलरेडी परचेज इसका लाइसेंस लेना है नहीं लेना है, it's totally up to you. लेकिन वो कह रहा है auto pilot is free to utilize the OpenAI GPT 3.5 turbo model exclusively. ये जो 3.5 चैट जीपीटी का मॉडल है उसको आप डायरेक्टली यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि इसका एडवांस वर्जन यूज़ करना है then you need to buy that, ठीक है। वो यहाँ पे क्लिक करके, यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप इसे स्टार्ट कर सकते हैं और यहाँ पे आप कोई भी टास्क लिखेंगे तो then it will help you to do that task. For example मैं यहाँ पे कहता हूँ क्रिएट अ डेटा सेट, और अक्सर औकात ये Addins जो हैं आपसे डिफरेंट किस्म की इन्फॉर्मेशन मांगते हैं, बट वी विल सी। यहाँ पे इसने क्या किया, जीपीटी 3.5 का टर्बो मॉडल यानी कि चैट जीपीटी इनसाइड excel उसने यूज़ किया and this is how it is providing you the data, ठीक है। यहाँ पे चेक करें, give me a sample data set to be used in MS Excel. Chat GPT का आप यूज कर रहे हैं इनसाइड किसके, इनसाइड excel के। आप चेक करें और आपके पास यहाँ पे रिस्पॉन्सेज आते जा रहे हैं, ठीक है। अब आपने करना क्या है, वो सारी की सारी आपको इंस्ट्रक्शंस भी दे रहा है and this is how you can use this Copilot, और इसको आप फ्री में यूज़ कर सकते हैं। इस, इसका नाम है ऑटो पायलट, ठीक है। और ये एड इन जो है आपको बहुत ज़्यादा काम आ सकती है ऑटो पायलट के नाम से, ऑटो पायलट। और ऑटो पायलट क्या होता है, आप खुद भी काम कर रहे हैं और ऑटो पायलट से भी काम कर रहे हैं। मैं जीपीटी लिखता हूँ तो मेरे पास पावर जी, जीपीटी भी है और यहाँ पे जीपीटी फॉर excel वर्ड भी है, जीपीटी फॉर excel भी है, and there are many other add-ins with GPT. Of course ये पैसों के साथ आएंगे, but I will click on that. Click करने के बाद यहाँ पे आप देखें कि ये दोनों Addins इकट्ठी मेरे पास आ गई हैं। मैं पहले वाली को बंद करता हूँ, ये दूसरी है। अब ये हमें कह रहे हैं कि जी आप लॉग इन करें माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट से। जैसे आप लॉग इन करेंगे हो सकता है कि आपको इसके पैसे भी देने पड़े। So usually most of the add-ins are not freely available. ठीक हो गया। तो ये कुछ Addins थी जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए यूज़ करने के लिए। एक और तरीका अगर आप यूज़ कर सकते हैं, जब भी कभी फ्री एड इन को यूज़ करना हो या किसी का इस्तेमाल करना हो तो उनकी वेबसाइट पे जाके उस Addins का ट्यूटोरियल देख सकते हैं। एंड डिफरेंट किस्म के statistical analysis, chart analysis, data visualization की एग्जाम और there are many other things जो आप परफॉर्म कर सकते हैं। एक छोटी सी ट्रिक और आपको बोनस के तौर पे बताता चलूँ, अगर आप गूगल पे जाएँ।
यहाँ पे लिखें top list of free Excel add-ins, you will find a lot of articles जो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल साबित हो सकते हैं। जैसे यहाँ पे 75 plus best add in plugins and apps for Excel free और नॉट, तो ये 75 के अंदर फ्री वाले भी अवेलेबल हैं और फ्री नॉट वाले भी अवेलेबल हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पे हर एड इन के साथ उसका मकसद लिखा हुआ है, उसकी यूट्यूब वीडियो भी अवेलेबल होगी या उसका ट्यूटोरियल अवेलेबल होगा, यू कैन यूज़ दैट। ये हैं जनाब 48 best Excel, uh, Excel add-ins and there are many other favourite Excel add-ins and some other things. तो आप इस तरीके से गूगल से खुद भी सर्च करें, अपने टॉप नॉच के excel की जो एडिन्स है उन्हें लेके आएँ। बिलीव मी, अगर आप माइक्रोसॉफ्ट excel को अच्छे तरीके से इस्तेमाल करना जान गए और माइक्रोसॉफ्ट excel को अच्छे तरीके से डेटा पे यूटिलाइज करना जान गए ना, you don't need any other software. और excel जो है किसी भी data analytics का बेसिक पार्ट होता है। और अगर आप data analyst के इस कोर्स के अंदर मौजूद हैं, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन के अंदर भी दिया हुआ है, और आप इस पर इनरोल करवा के हमारे साथ पढ़ रहे हैं, देन यू नो कि माइक्रोसॉफ्ट excel के अंदर इतनी पावर है, you can do everything related to data analytics by just using Microsoft Excel. लेकिन कौन-कौन से नुकसानात हैं सिर्फ माइक्रोसॉफ्ट excel के, वो आने वाले दिनों के अंदर हम डिस्कस करेंगे। Then I will show you multiple options there as well. ये था जी Addins का lecture, होपफुली आपको पसंद आया होगा। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपने इस एड इन के लेक्चर्स में क्या सीखा।